हेलो गाइस, I hope you all are doing good so today in this video we will be continuing our chapter 2nd जो कि है NCRT class 11 political science का chapter 2nd हम पढ़ रहे हैं The Rights in Indian Constitution ठीक है, तो हमने ये जो chapter है almost आदा complete कर ली हैं ठीक है, आज हम पढ़ने पाले हैं एक particular article that is हमारा एक right of fundamental right और वो है हमारा एक मौलिक अधिकार जैसे हम बोलते हैं और वो हमारा right against exploitation, शोषण के वरुद आधिकार तो उसको आज हम डेटिल में थोड़ा सा पढ़ने वाले हैं फिर हम अगली वीडियो में जो हमारा next writer right to freedom of religion उसके बारे में पढ़ेंगे तो ये काफी छोटी वीडियो रहने वाली है तो चली चालू करते हैं बिना समय वीडियो को I welcome you all to the channel I'm your friend Arun Shamo Now, before we start understanding this particular right उससे पहले आपकी ड्यूटी बनती है आपको चैनल को सब्स्राइब करना है वीडियो को लाइक करना है and you have to share it with your friends as well ठीक है यानि वीडियो की बात कर रहा हूं मैं ठीक है चलिए चालू करते हैं और सोशल के विए अधिकार को हम दम डीटेल में जाकर पढ़ेंगे अब देखिए यहां पर हम चालू करते हैं सबसे पहले आपको ये तो पता होगा कि हमारी country में जो ना कही ना कहीं आपने देखा होगा कि वुमें्ट्चे भी Uhबाता सब्खे prata मिंगे वुमेंन्स के राइट दो के बारे मिं जो मेंस के राइट है वह मेंस के राइट है AMB चाहे हैं हम प्राचीन भारत की बात करें चाहें फिर हम मेडाइवल भारत की बात करें ठीक है तो हमने दोनों ही जगह पर चाहें फिर वह एंसियंट हो या फिर मेडाइवल इंडिया हो और या फिर मॉडल इंडिया हो ठीक हमने सारे जगह पर देखाए कि वुमेन के राइट ब्राम्मन्स और फिर आते थे शत्रियाज फिर आते थे हमारे वैश्याज और फिर सुद्राज उसके निचा आते थे डाउंट्रोडन्स ना ये तो आपको बात पता ही है अल्रेडी ठीके मगर यहां पर एक और चीज है जो समझने वाली है वह यह कि जो बच्चे हुआ करते ना उनसे पहले भी काम कराया जाता था और जब मेडाइवल एज आई ना तो वहाँ पर भी बच्चों को ऐसे घरों में सिलेव की तरह से यूज करा जाता था और वोमिन्स जो हुआ करते थे ना उनको भी बेचा खरीदा जाया करता था ठीक है हमने एंसेंट काल में भी दे वेराज जो बच्चे हुआ करते थे उनके पास भी जागा राइट नहीं हुआ करते थे तो यहां पर यह चीज़े जो ना आगे भी प्रोसीर होती है मेडाइवल काल में भी हमने काफी सारी देखी कि वोमिन्स को जाता हो महतवता नहीं दी जा रही है ठीक है और यहां पर वमिन्स के राइट से उनका हनन किया जा रहा है उनको खरीदा बेचा जाता है चाहें फिर वो मैन हो बच्चे हो और यह फिर वोमिन हो ठीक है और यह जो चीज़े हैं आज के समय में भी चल रही है मौडर्न इंडिया में भी चल रही है अपने देखा होगा आये दूसरे त कितना रिए लड़क्शा गायाव हो गया है और एक मैं गशुरता की तलास है तो यह सारी जीज़ापको है इसका तात पर यही है कि यह जो जो लड़कियां गायब होती है, यानि जो girls जो kidnap की जाती है, उनको as a slave बेच दिया जाता है, दूसरी बाहर country में, ठीक है, फिर उनको वहाँ पर ले जाकर, या तो sexually abuse करा जाता है, ठीक है, exploit करा जाता है, या फिर उनको prostitute बना दिया जाता है, ठीक है, prostitute अब वर्ड एक वर् will get to know who is the prostitute, ठीक है, who usually sells his body, ठीक है, अपनी body जो बेचते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर लड़कियों को इस काम मेरेती जाता है, और दूसरी चीजी, जो लड़कियां होती है, और जो women's होती है, उनको अगर kidnap भी कर ले जाते हैं, तो उनकी जो organs से वो भी traffic करे जाते हैं, चा trafficking है इसको associate करकर देखी, यानि तसकरी जो होती है, kidnap भगर करे जाते हैं, ऐसे ही होती है, इन सारी चीज़ों में यही सारी चीज़ों होती है, ठीक है, ऐसे ही जो बच्चे होते हैं, बच्चों के तो नए नए और्गन होते हैं, और यह तो बहुत ज़दा कारगर होते हैं, ठीक है, जो African particular continent आपने नाम सुना होगा, कि एक महादीप है, अफ्रीका महादीप, ठीक है, और वहाँ से लोगों को खरीदा जाता था, और वहाँ से ले जाकर दूसरे जो महादीप हुआ कर देते हैं, वहाँ पर बेच दिया जाता था, किसके द्वारा, European जो हुआ कर देत उनके दूरा, ठीक है, चलिए, ये सारे बाते तो आपको पता चल गए यहाँ पर देखिए, जो बच्चे होते हैं, बच्चों को काम में लगा जाता है, और और ओरतों को भी काम में लेजाता है, ठीक है, उनसे भी काम करा, मगर आपने देखा होगा, कि उनके इक्वल अमा है ना वह बहुत कम होती है as compared to the man ठीक ऐसा क्यों क्योंकि काम तो दोनों ही सेम कर रहे हैं तो यह सारी चीजे भी होते हैं इसलिए को जो वोमेंस होती है वो काम में लिए उनसे काम कराया जाता है ठीक चाहें फिर वो मैस्टिक में हो चाहें फिर वो एक इंडस्ट्री में हो ठीक है तो यहां पर जोने यह सारी चीजे भी सुनुशित की गई हमारी ऐसी बच्चे जो होते हैं बच्चे जो ना पहले जब बल्टीशर सुआ करते थे तो वहां पर माइन्स वगएरा खोदी करते खोदाई खोदी तो वच्चे जो शुन जाती थी जैसे हमारी जो छेटा नाग पर प्लैटी वगएरा हैं और बंदेल फंड फ्लैटी होगें और जहरकंड यहां पर माइनिंग वगएरा होती है तो वहां पर बच्चे आसाने चीज़ाए बच्चे जैनी पर बिंचलिबी कर लेतारं उनको जादा पैसे देने भी नहीं पड़ते, तो इसी तरीके से बच्चे और लेडिस होगा, बहुत जादा काम दिया जाता था इनसे, आपने एक मुवी देखी होगी, के जी अफ जिसका नाम होता है, कोलर गोल्ड फिल्ड करनाट कमें जगा है, कोलर गोल्ड फिल्ड को यह जो न maker से वो अपने नजरों के सामने लेकर आया और इनके लिए भी प्रावधान बनाए गई ठीक है यह बात आपको समझवाएं अब चलते हैं आगे अब यहाँ पर यहाँ पर इस चीज को समिशित करने के लिए कि इसी की right का भी उलंगन ना हो हमारे यहाँ पर हमारे constitution में article 23 और 24 के अंडर दो राइट दिये हुए हैं that is the right against exploitation ठीक है कोई आपको exploit नहीं कर सकता पहला जो राइट है वो है prohibition of traffic in human being यानि मानव की तसकरी ठीक है मानव की तसकरी और force labor ठीक है यह इस चीज को prohibit करता यानि बंद करता प्रतिविंब लगाता है पर कि कोई भी force labor नहीं होगी कोई भी human trafficking नहीं होगी दूसरी है prohibition of employment of children in hazardous jobs ठीक है यानि जो बच्चे है ना उनका जो hazardous जो कंग जैसे construction होगे माइन्स होगे ऐसे जगह पर और जो chemical factor यहां पर बच्चों को काम करना बंद लगाया जाता है यहां पर इस article 24 के अंडर यह color coding आप याद रहिएगा ठीक है अब चलते हैं हम आगे अगर हम यहां पर अपकी book के हिसाब से पढ़े तो यहां पर दे रखाएगे यहां पर exploitation country मे ना हूँ जैसे कि आपने जिए काफी सारे जो भीकारी हैं जिन्य हम bagger बोलते हैं आपको क्या लगता है कि जब भी आप अगर कार वगारे में travel करते हैं फिर बस वगारे में travel करते हैं यू विल यूण एनकाउंटर आप देखते हैं कि आपका सामना होता है काफी सारे बच् ठीक है इनको exploit करा जाता है मगर इसके अगेंस्ट कोई action को नहीं रहता है क्योंकि यह सारी चीज़े जो होना ओपर लेवल तक connected होते हैं जब आप एक बार सिस्टम में जाएंगे then you will get to know कि what things are ठीक है तो यहां पर यह सारी चीज़ें हैं यहां पर हो रही होते हैं अब यह बात तो आपको पतर चला जारा है उससे या फिर आपको पैसा दिया ही नहीं जा रहा है उसको बोलते हैं force labor bonded labor bonded labor यानि आपको जैसे की मान कर चलिए कि आपसे जो ना काम करा जाए मगर आपको कोई भी पैसा ना दिया जाए यह जोगी हमारी bonded labor की ठीक है अगर हम simple भासा में समझें से bonded labor को ठीक है जैसे कि आपने अगर कोई करजा ले लिया किसी साहुरकार से ठीक है या किसी एक particular बंदे ने या फिर ये किसी एक particular man ने करजा ले लिया है एक साहुकार से और उसने कहा कि आपको जो ना इस करजे के बदले आपको हमारे हाँ पर 10 साल नौकरी करनी होगी तो एक तरीके से ये bonded labor है क्योंकि यहाँ पर जो ना जो man की जो freedom है ना वो कहीं ना कहीं हनन हो रहा है उसका ठीक है freedom का हनन हो रहा है और वो दूसरी जगा पर काम नहीं कर सकता उसको इस पैसे के बदले bond हो जाएगा वो और उसको उस साहुकार के हाँ पर ही काम करना पड़ेगा ठीक है ये पता आपको है तो यहां पर यह जो exploitation होता है ना ऐसे हमारी हम पर जो ना तसकरी भी होती है तसकरी जो होती है वो आपको दिखती नहीं है मगर trafficking होती है human की ठीक है मानव की बच्चों को उठाया जाता है लड़कियों को उठाया जाता है जो यूथ होती है लड़कियों जो किश्वरवस्ता में चल जाती है खासकर उनको उठाया जाता है ठीक और उनको एक दूसरे एक दूसरे सी जो country है ना वहाँ पर भीज़ दे जाता है उनकी तसकरी होती है buying and selling of the human beings और ऐसा नहीं कि खाली जो लड़कियां है या फिर बच्चे हैं उनके साथ होती है नहीं जो man होते है ना उनके साथ भी यह सारी चाहिज़े होती है ठीक यह बात आपको यहाँ पर पता से लगी तो यह जो आर्टिकल है यह आर्टिकल 23 है ठीक है अब फोर्स लेबर वस सेट है जो मिलना चाहिए वो उसके नीचे काम करते हैं जो clean worker होते हैं ठीक है workers होते है जो भटो पर काम करते हैं तो यह सारी चीज़ आपको पता चले है चलिए आगे चलिए चलो मगर एक और चीज़ आपको वो force labor में नहीं आते ऐसे देखे state है ना state यानि इंडिया अगर ये कहे कि एक particular man है अगर वो 18 साल की उमर उसकी हो जाती है तो उसके बाद उसको 2 साल military वगएरा में या फिर एक particular जगा पर serve करने होंगे तो वो compulsory है सब को ठीक है वहाँ पर force labor नहीं होगर उसको उसको लेकर जो होगे तो वो force labor में हम consider नहीं करेंगे ठीक है चले आगे चलिए अब यहीं देखिए यहाँ पर नेम्द फंडमेंटल राइट हूँ हूज वाइलेशन इस डिपिक्टेट इन इस फोटोग्राफ आप मुझे comment box में comment करकर बताए कि इसमें कौन से fundamental right का उलंगन हो रहा है obviously आपका आता दूसरा right that is the article 24 article 24 में ये है कि कोई भी एक बच्चा है वो अगर कोई भी एक हजार्डियस माइन वगर हो गई या फिर कोई भी एक construction work हो गया या फिर railway में हो गया तो वहाँ पर वह 14 साल से अगर उसकी उमर कम है ना तो वह ऐसी जगाव पर काम नहीं करेगा काम बिलकुल भी नहीं करेगा मगर पहले क्या हो करते था कि अगर कोई भी एक innocent working place है ना तो वहाँ पर वह ये बच्चे काम कर सकते थे बट आगे 2016 में जब amendment लेकर आएगा ना 2016 की बात कर रहा हूं मैं है ना पर ठीक है 2016 में जब amendment लेकर आएगा तो यहाँ पर 14 साल से कम उमर के बच्चों को हर एक जगा पर बैन कर देगे कि ये काम करींगे ही नहीं और फिर जो ना इसी तरीके से इनकी जो education वगेरा को promote भी करा गया है इसे लिए आपने देखा होगा कि हमने last time जो article प्रता 21A वो right to education से deal करता है ऐसे ही 45 एक article है जो DPSP में है मैं आपको आगे आगे तो यहां पर article 21 को insert कर देए जिसमें compulsory education लगा दे गई ताकि यह जो बच्चे काम कर रहे हैं इनको भी थोड़ा सा आगे सहुलियत मिल सेके इनके जो right to education का हनन ना हो ठीक है यह बात आपको समझ में आगे चले आगे अब देखे यहां पर यही इसी में बताने वालों पर लगा रखा है अब वो जितने बच्चे है ना वो अगर पाया जाता है उसको संदिक मान लिया जाता है कहां इसने बच्चों काम पर लगा है तो उसको per person per head यानि पर बच्चे के हिसाब से 20,000 रुपे जमा करवाने पड़ेंगे child labor rehabilitation welfare fund के नाम पर ठीक है तो यहां पर य स्टेट लेवल पर जोना child commission है यानि state commission for protection of child rights ठीक है तो यह सारी जो commission यह दौनों commission state level for national level भी बना देगे है ताकि जो बच्चों के rights है ना उनका हनन ना हो ठीक है चले आखे चले आप भी बच्चे ही है अभी ठीक है आप हो भी सकता कि आप बड़े हो और यह वीडियो directly write कर सकते हैं नीचे YouTube पर comment box में Telegram पर Instagram और Facebook पर ठीक है तो आपके पास so many medium है तो बहाँ पर आप मुझसे अपनी queries वगर रहा है वो पूछ सकते हैं तो चले मिलते हैं एक और ने वीडियो में एक और राइट के साथ जाते that is the right to freedom of religion मैंने कहाता है छोटी वीडियो रहेगी ठीक है चलिए आप बस चैनल को सब्सक्राइब करती जिए वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ पी शेर करती जाए यह आपके ड्यूटी है तो चलिए में एक और ने वीडियो में एक और इंफ्लूशन साथ तब तक के लिए जैरे